तो गाइस वीडियो स्टाट करने से पहले मैं आप लोगों से कोशन पुछना चाहूंगा कि क्या आप लोगों को लगता है कि बीस्ट बोई शूप सर अपनी माइनक्राफ्ट सीरीस को कंटीन्यू रखेंगे या नहीं आप कमेंट कीजिए अपना अंसर यो वर्डजब गाइस हर्शियर और वेल्कम तो फिर्स एपिसोड ऑफ माइन ट्यूब टॉप और आज के हमारे पहले एपिसोड में मैं बात करने वाला हूं एक कमेडियन टीचर इंफ्लूएंसर एंटरेनर गेमर प्लस यूटिवर के बारे में नहीं आप लोग गलत सोच र प्लोडिंग माइन क्राफ्ट वीडियो तो कोई भी बात बोलने से पहले मैं आप लोगों को बीस्ट बोई शूब के करेक्टर के बारे में बता दूं वर्ट्सियल केरेक्टर ओवियसली बीस्ट बोई शूब एक इस टाइप का बंदा है कि वो सारे गेम स्ट्राइक करना चाता है और बीस्ट बोई शूब का यह कहना कि उनके लिए हर एक गेम का एंड आता है और इस यूनों गाइस की ग्रेनी पबजी और माइनक्राउट इनके चैनल की मौस्ट लवड और मौस्ट सक्सेस्फूल सीरीज रही है बट क्या आपको पता है कि बीस्ट बोई शूब इन थ्री गेम्स को खेल करीं इंडिया का सबसे बड़ा गेमर बन सकता है इन टम्स ओफ सब्सक्राइबर्स ओके तो यह मेरे पॉइंट ओफ यू से मैं बोल रहा हूं मेरी रिसेट से बोल रहा हूं यह कोई पत्तर की लकेद नहीं है मैं फहले ही बता रहा हूं लेकिन क्यो है कैसे बंदे कि अकर उन्हें कोई gameplay record करने में मज़ा आ रहा है तभी वह उस gameplay को पब्ले करते हैं वरना delete मुझे बागी के दो games का तो नहीं पता लेकिन मैं minecraft के बारे में बता सकता हूं कि वह interested है minecraft की videos upload करने में पर गेम का तो end हो चुका है ना यह मैं नहीं कर रहा हूं यह खुद beast boy shop ने कहा है अब मुझे पता है यह गिये में कैसी game है जिस पे infinite episodes बन सकते हैं और यह गिये मेरे channel की one of the best series गई है इस series को बहुत जादा प्यार मिला है और मुझे पता है अगर मैं इस पे और episodes बनाऊंगा आप लोग उने देखोगे चाहे वो कैसे भी हो मैं उसमें कुछ भी कर रहा हूं ताकि ताकि मैं और represent GAMS बासे त्राएं मैं अगरude यहाँ मिलाई त्राएं को अर इस Three डूराया सनी k invaliri मारे सरी जार्ने में यहाँ थम्रमाइ और तर की देखोगे अज गोई भी हैं जाता है ढथ सक्यदेग कर यहाँ पहुत बहुत मज़त बसाय सीरी सब्साने में हम लो लेकिन this is the end अब ऐसा नहीं है कि विस्ट बोई शूब कभी भी माइनक्राफ्ट की वीडियो से अप्लोड नहीं करेंगे लेकिन Q&A अनॉंस्मेंट वाली पोस्ट में स्पैम करने से कुछ नहीं होने वाला लिटरली 70% कमेंट्स माइनक्राफ्ट की थी महाँ पर मैं तो यह सोच रहा हूं कि भाई बीस्ट बोई शूब को कोशन सिलेक्ट करने में कितना टाइम लगा होगा और किती मेहनत लगे होगी क्योंकि हर 10 कमेंट में से 8 कमेंट तो माइनक्राफ्ट की थी मैं आप लोगों को एक बात उता दूँ कि स्पैम करने से कुछ नहीं होगा बीस्ट बोई शूब ने कहा था कि अगर एंड सिटी वाली वीडियो है जो कि लास्ट वीडियो थी माइनक्राफ्ट सीरियस के अगर उस पे 500 के लाइक हो जाते तो वो सीरियस को कंटिन्यू रखेंगे जाए 10% चांस है कि आप लोगं मायंक्राफ्ट सीरिस को रिवाइव कर सकते हो बस आपको करना है कि आपको उस वीडियो को लाइक करना और 500 के लाइक कंप्लीट कर देने तो वीडियो कंटिन्यू ऐमीन सीरिस कंटिन्यू हो जाएगी विसे इस वीडियो को बनाने में में को बहुत महिनत लगी और I mean दो दिन लगगए रिसर्च करने वगेरा में सब में लेकिन वीडियो छोटी होटी है मुझे पता है और इतनी खास भी नहीं है बट मेरे इसाब से मुझे पता है आई मीन इस वीडियो के कमेंट सेक्षन में हैस्टेक पोजिटिविटी थैंक्स इन एडवांस सर ओके काई साब मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगा कि इस वीडियो को परनाने में बहुत मेहनत लगी है जिसा कि मैंने अभी बताया है प्लीज यार थोड़ा सा सपोर्ट थोड़ा सा सपोर्ट तो दिखाई सकते हो और मैं मिलूँगा आप लोगों से नेक्स वीडम है तब तक के लिए लेट्स स्प्रेट पोजिटिविटी